नमस्कार दोस्तों, तो आज का टॉपिक है सेल। और भैया ये तीन लेक्चर का टॉपिक है, दो, तीन और चार लेक्चर आपके सामने लिखा हुआ है। पहला लेक्चर हम ले चुके हैं इंट्रोडक्शन और हिस्ट्री का, ठीक है। तो ये दूसरा, तीसरा और चौथा लेक्चर किससे रिलेटेड होगा? पूरा सेल से रिलेटेड होगा। काफ़ी डेप्थ में आप सेल को जानेंगे और जितना आपको पढ़ा देंगे उसके अलावा कहीं भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाना है। इतना आप बस रिवाइज करिएगा बार बार, जितनी बार आप कर पाएँ। बार बार लेक्चर को देखिए और अपना नोट्स, शॉर्ट नोट्स तैयार करिए और उसी को रिवाइज करिए, ठीक है। इसके बाद जीपीबी में आप कोई भी एग्जाम देंगे, आपका आराम से उतने से ही काम चल जाएगा, ठीक है। तो बात करते हैं हम सेल की। तो सेल पहली बात होती क्या है? Cell is a basic unit of organisation. किसी भी ऑर्गेनाइजेशन यानी जो हमारे शरीर की संरचना है उसकी बेसिक यूनिट क्या होगी? सेल होगी, ठीक है। बेसिक यूनिट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन और structure of all living matter. कहने का मतलब जितने भी लिविंग मैटर्स हैं, लिविंग मैटर्स के अंदर जो सेल है वही इसकी क्या है? बेसिक यूनिट होती है। क्या होती है? यूनिट होती है, इकाई है, ठीक है। कहने का मतलब है सेल्स से मिलकर ही क्या बनता है? कोई भी लिविंग ऑर्गेनाइजेशन या स्ट्रक्चर बना होता है, ठीक है। बात समझ में आई? जैसे हम लोग आपको बताए थे पिछली क्लास में कि सेल्स जो होती हैं उनसे मिलकर क्या बनते हैं? टिश्यूज़ बनते हैं, यानी ऊतक बनते हैं। और ऊतकों से मिलकर हमारा क्या बनता है? कोई भी ऑर्गेनाइजेशन यानी स्ट्रक्चर बनता है, यानी ऑर्गन बनता है, ठीक है। ऑर्गन से मिलकर कोई भी स्ट्रक्चर बनता है और इसी से हमारा पूरा इकोसिस्टम धीरे धीरे डेवलप होता है। तो सेल हमारा क्या है? बेसिक यूनिट है। अगर बात किया जाए इसकी डिस्कवरी की तो आपको बताए थे रॉबर्ट हुक ने इसकी खोज की थी। किसने खोज की थी? रॉबर्ट हुक ने। कब खोजा था? 1665 ईस्वी में, यानी 1665 में रॉबर्ट हुक ने सेल को खोजा था, ठीक है। किसमें खोजा था भैया? कॉर्क टिश्यू में। भैया एक कॉर्क, कॉर्क मतलब क्या भैया? ये एक ढक्कन था जो हमारे, जैसे आप देखते हैं बियर की बॉटल को बंद करने के लिए किसका यूज़ हम लोग करते हैं? कॉर्क का यूज़ करते हैं। उसी टाइप का एक था, उसी में इन्होंने क्या किया 1665 में पहली बार क्या खोजा? एक सेल को खोजा, ठीक है। आगे अगर बात किया जाए भैया तो उसके बाद लेवी एंड द स्केविट्ज ने 1963 में एक थ्योरी दी। क्या भैया? एक डिफिनेशन दी सेल की, परिभाषा दी। क्या कहा? A unit of biological activity delimited by semi permeable membrane and capable for self reproduction is medium free of other living system. कहने का मतलब इन्होंने क्या कहा अपनी परिभाषा में, इन्होंने बताया कि सेल क्या है? एक यूनिट है, किसकी? बायोलॉजिकल एक्टिविटी की, ठीक है। जो क्या करती है भैया? सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से चारों ओर से लिमिटेड यानी ढकी हुई होती है। डिलिमिट मतलब बाहर उसके क्या होगा? एक सेमी परमिएबल परमिएबल मेम्ब्रेन। अब आप पूछेंगे सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन क्या होता है?
हिंदी में इसको बोलते हैं क्या, अर्धपारगम्य झिल्ली। अर्ध मतलब आपको समझ में आता है क्या, आधा, ठीक है। पारगम्य, पारगम्य मतलब जिसके पार जाया जा सके, पारगम्य पार मतलब और गम्य मतलब जाना, गमन से रिलेटेड है, ठीक है, जिसके पार जाया जा सके, ठीक है। और झिल्ली तो मेम्ब्रेन है ही है, ठीक है। अर्ध का मतलब है भैया सब चीज़ इसके आर पार नहीं जाएंगे, लेकिन कुछ चीज़ इसको पार कर सकती है। देखो सेल्स जो हमारा मेम्ब्रेन होती है, यानी जो झिल्लियाँ होती है तीन प्रकार की होती है। एक तो हमारी होती है परमिएबल, ठीक है, क्या होती है, परमिएबल, यानी इसके आर पार कुछ भी भैया आर पार इसके आसानी से जा सकता है। दूसरे होते हैं भैया इम्परमिएबल, क्या होती है, इम्परमिएबल, यानी इसके आर पार कुछ भी नहीं जाएगा, ठीक है। लेकिन कुछ होती है सेमी परमिएबल। सेमी परमिएबल परमिएबल का मतलब है भैया कुछ चीज़ें उसके आर पार जा सकती हैं कुछ नहीं जा सकती हैं, ठीक है। तो इसी प्रकार की एक झिल्ली सेल के ऊपर पाई जाती है, ठीक है। और इसमें एक कैपेसिटी होती है सेल्फ रिप्रोडक्शन की, यानी भैया खुद को भैया क्या सेल को नई सेल बना सकती है, यानी पुरानी सेल से क्या करती हैं, नई सेल्स को बना सकती हैं, यानी खुद को रिप्रोड्यूस कर सकती हैं, खुद को पैदा कर सकती हैं, ठीक है। तो इसी को हम सेल कहेंगे। ये परिभाषा हमारे दी थी किसने, लोवी ने। किसने दी थी, लोवी ने, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें the cell has also been defined as, अब सेल को और एक रूप से परिभाषित किया जा सकता है, क्या कहा जा सकता है, a unit of life that is smallest unit which can carry on the activities indispensable to life to grow and synthesize new living material and produce new cells. कहने का मतलब भैया इनका भी वही है कि भैया क्या है, स्मॉलेस्ट यूनिट है जिंदगी की, जो मतलब लाइफ की क्या स्मॉलेस्ट यूनिट क्या है, सेल है, ठीक है। और ये क्या करती है, खुद को सिंथेसाइज कर सकती है, यानी न्यू लिविंग मटेरियल को ये पैदा कर सकती है, ठीक है, लाइफ को ग्रो कर सकती है, बढ़ा सकती है, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, सेल की परिभाषा हो गई। इसके बाद भैया दो साइंटिस्ट आए, बहुत इंपॉर्टेंट है भैया, कई बार पूछा गया है अपने यहाँ कि सेल थ्योरी किसने दी थी। पूछा जाता है सेल थ्योरी किसने दी थी भैया, आप लोग याद कर लीजिए स्लाइडन एंड स्वान ने, ठीक है। एम जे स्लाइडन एंड भैया थियोडर स्वान ने अठारह सौ उनतालीस, अड़तीस उनतालीस में इन्होंने क्या किया, एक थ्योरी दी, ठीक है। स्लाइडन ने एनिमल में और स्वान में आपको बत-, स्वान ने एनिमल में और स्लाइडन ने किसमें, प्लांट में। आपको बताए थे स्वान हमारा क्या होता है भैया, एनिमल होता है, बताए थे आपको कुत्ते को भी स्वान बोला जाता है, हंस को भी स्वान, सारे एनिमल हैं। इसके अलावा स्लाइडन ने प्लांट्स में, ठीक है, ये थ्योरी दी थी, ठीक है। But the best, but they have the same pattern of organization and construction. भाई देखो जो सेल बना, एक सेल से दूसरी सेल बनती है, ठीक है, बात समझो। अब इसमें भैया क्या होता है, एनिमल और प्लांट सेल में कुछ तो अंतर होते हैं, लेकिन कुछ उसमें क्या होती हैं, एक जैसी चीज़ें भी पाई जाती हैं, मतलब कुछ तो सिमिलरिटीज़ हैं, कुछ डिफरेंसेस हैं, ठीक है। एनिमल सेल और प्लांट सेल में, यानी एनिमल भी सेल्स से मिलकर बने हैं, प्लांट्स भी सेल से मिलकर बने हैं, और दोनों में जो है सेल्स जो यूज हुई हैं उनमें कुछ भैया सिमिलरिटीज़ होंगी और कुछ डिसिमिलरिटीज़ होंगी, ठीक है। It further state that the body of the both animal and plant composed of cells and each cell can not be only act differently but also function as integral part of complete organism. कहने का मतलब इनके है कि जो देखो सेल्स से मिलकर पूरा शरीर बना है, ठीक है, और हर सेल का भैया क्या है, काम अलग-अलग है, ठीक है, हर सेल का काम अलग-अलग है, हर सेल का फंक्शन अलग है, हर हर सेल का जो है अपने रूप में क्या है, इंडिपेंडेंट है, ठीक है। प्रत्येक सेल क्या है, इंडिपेंडेंट है, अपना अलग-अलग काम करती है। जैसे हम बात करें एक सेल की, जैसे आरबीसी क्या करती है, आरबीसी एक प्रकार की सेल है, जिसे हम बोलते हैं रेड ब्लड सेल। ये क्या करती है, ये भैया ऑक्सीजन का कैरियर होती है, ठीक है, हीमोग्लोबिन में ऑक्सीजन को कैरी करने का काम आरबीसी करता है। तो एक क्या हो गया, आरबीसी का वर्क वर्क हो गया, कार्य हो गया, ठीक है। इसी के आधार पर इसका शेप भी हो जाएगा, जैसा इसका काम होगा वैसा इसका शेप हो जाएगा, ठीक है। आगे अगर हम लोग बात करें, thus the cell considered as morphological and physiological unit of living organism. तब हम आप कह सकते हैं भैया सेल हमारा क्या है, मार्फोलॉजिकल और फिजियोलॉजिकल यूनिट है किसकी, लिविंग ऑर्गेनिज्म की। कितनी बार भैया एक ही चीज़ को बार बार बताया जा रहा है कि भैया सेल हमारी क्या है, यूनिट है, और किसकी यूनिट है भैया, लिविंग ऑर्गेनिज्म की। लिविंग ऑर्गेनिज्म में जो हमारा मार्फोलॉजी होगी, यानी उसका जो आकार है लिविंग ऑर्गेनिज्म का, यानी आप जैसे दिखते हैं उसका रीज़न क्या है, आपकी सेल्स का शेप, ठीक है। फिजियोलॉजिकल यूनिट भी है, यानी आपके शरीर जैसे वर्क कर रहा है वो भी क्या है, सेल के कारण हो रहा है, ठीक है। ये सब क्या है, इसीलिए फंक्शनल और बायोलॉजिकल यूनिट कहा इसको श्लाइडेन और स्वान ने। मेन चीज समझ में आई, the functional and biological unit क्या है, सेल है। किसने कहा था, श्लाइडेन एंड स्वान ने। इसी को हम बोलते हैं cell theory. Cell reproduce, estimated, respire and responded to change the environment and absorb water and other material from the internal and external sources, ठीक है। अब सेल क्या करती है, रिस्पायर करती है, यानी श्वसन भी करती है, और बाकी सारे चेंजेस जो एनवायरनमेंट में हो रहे हैं उनका भी इफेक्ट पड़ता है, वाटर को एब्जॉर्ब करती है और भैया क्या करती है, इंटरनल और एक्सटर्नल को, सारे कोर्सेस यही कंप्लीट करती है सेल ही। यानी सेल में भैया फोटोसिंथेसिस होगा, सेल में रिस्पिरेशन होगा, सेल में एनर्जी बनेगी, सेल ही एनर्जी खर्च करेगी, ठीक है। सारा काम किसमें होगा, सेल के भीतर ही होता है। जैसे रिस्पिरेशन में हम लोग पढ़ते हैं ना, सेलुलर रिस्पिरेशन माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है, और माइटोकॉन्ड्रिया कहाँ पाई जाती है, सेल के अंदर ही तो पाई जाती है, ठीक है। आगे बात किया जाए, इसके बाद भैया है पुरकिंजे भाई। पुरकिंजे ने 1840 में एक शब्द खोजा जिसे इन्होंने कहा क्या, प्रोटोप्लाज्म। बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रोटोप्लाज्म की खोज किसने की थी भैया, पुरकिंजे ने की थी। शब्द प्रोटोप्लाज्म भी पुरकिंजे ने ही दिया था 1840 में। अब भैया प्रोटोप्लाज्म एक ग्रीक भाषा का शब्द है। किस भाषा का शब्द है, ग्रीक भाषा का शब्द है। सेल लैटिन भाषा का शब्द है, लेकिन प्रोटोप्लाज्म किस भाषा का है, ग्रीक भाषा का है। इसमें प्रोटोस का मतलब होता है फर्स्ट और प्लाज्म का मतलब है ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। प्लाज्मा का मतलब क्या है, ऑर्गेनाइजेशन। तो भैया इसका मतलब क्या हो गया, first organisation for the juicy living substance of animal. यानी एनिमल्स में जो भी जूसी लिविंग सबस्टेंस पाया गया, यानी जैसे सेल थी, मान लो ये एक सेल है, इसके अंदर ऐसे लिविंग सबस्टेंस पाया जा रहा है, जूसी लिविंग सबस्टेंस है, ठीक है। ये पूरा हमारा क्या है, ये हमारा कहलाता है प्रोटोप्लाज्म। क्या कहलाता है, प्रोटोप्लाज्म, ठीक है। अब अगर आगे बात किया जाए प्रोटोप्लाज्म की अगर बात की जाए, further the cell is accumulation of living substance or the protoplasm which is limited in the space of another membrane and possess a nucleus. कहने का मतलब इन्होंने सेल को कैसे परिभाषित किया कि भैया एक सेल होती है जिसके बाहर ऐसी एक झिल्ली पाई जाएगी, ये झिल्ली जो हमारी होगी ये क्या होगी, अर्धपारगम्य होगी यानी सेमी परमिएबल होगी, ठीक है। दूसरी बात इन्होंने कहा इसके अंदर अब क्या पाया जाएगा, ये भैया न्यूक् ये पाया जाएगा प्रोटोप्लाज्म, ये भैया ऐसा पाया जा रहा है प्रोटोप्लाज्म, ठीक है, सेल के अंदर पाया जा रहा है ये प्रोटोप्लाज्म। तीसरी बात इन्होंने क्या कहा, इसके अंदर भैया एक पाया जाएगा क्या, इसके अंदर एक पाया जाएगा न्यूक्लियस, क्या पाया जाएगा, न्यूक्लियस पाया जाएगा। तीन बातें अभी तक इन्होंने क्लियर कर दी। आगे अगर बात की जाए तो portion of protoplasm which occurs between the plasma membrane and nucleus इसका साइटोप्लाज्म। अब भैया तीसरी बात देखो, हमने क्या बताया, सेल के अंदर जितना भी भरा वो सब क्या है, प्रोटोप्लाज्म है। पहली बात समझ में आई, इसके अंदर एक न्यूक्लियस भी पाया जाता है। अब इन्होंने एक बात बताई कि भाई ये सेल थी, इसके अंदर ये न्यूक्लियस था, ठीक है। अब इन्होंने कहा जो ये वाला मैटर भरा है यानी ये सेल और मतलब सेल वाल और ये इसके बीच में, यानी इन्होंने कहा जो ये मेम्ब्रेन थी, झिल्ली थी और ये न्यूक्लियस के बीच में जो भरा है, इसको हम लोग बोल देते हैं क्या, साइटोप्लाज्म। क्या बोल देते हैं, साइटोप्लाज्म। प्रोटोप्लाज्म कहने का मतलब प्रोटोप्लाज्म के दो भाग, बात को समझो, प्रोटोप्लाज्म के होंगे दो भाग। जैसे प्रोटोप्लाज्म जो हमारा होगा इसके दो भाग होंगे, एक तो होगा साइटोप्लाज्म और दूसरा हमारा क्या होगा, न्यू मतलब जो हमारा कैरियोप्लाज्म या न्यूक्लियोप्लाज्म, क्या होगा, न्यूक्लियोप्लाज्म, ठीक है। साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म, जो भैया साइटोप्लाज्म होगा वो क्या होगा, केंद्रक के बाहर पाया जा रहा है, और केंद्रक के अंदर जो पाया जा रहा है वो न्यूक्लियोप्लाज्म है, और ये दोनों ही मिलकर अगर एक शब्द दिया जाए तो ये क्या होगा, प्रोटोप्लाज्म। बात समझ में आई? आप ही सब लोग कंफ्यूज रहते हैं साइटोप्लाज्म और किसमें, प्रोटोप्लाज्म में। साइटोप्लाज्म किसे कहेंगे, प्रोटोप्लाज्म किसे कहेंगे, तो बात को समझ लो। प्रोटोप्लाज्म बड़ी चीज़ है, प्रोटोप्लाज्म में साइटोप्लाज्म भी आ जाता है और क्या आ जाता है, न्यूक्लियोप्लाज्म भी आ जाता है। कहने का मतलब अगर एक सेल है, मान लो ये वाली अगर सेल है, ठीक है, इसके अंदर एक न्यूक्लियस पाया जा रहा है, इस न्यूक्लियस के चारों ओर भैया क्या पाया जाएगा, कुछ द्रव्य पाया जा रहा है, इसे हम लोग बोलते हैं क्या, इसे हम लोग बोलते हैं साइटोप्लाज्म। क्या बोलते हैं, साइटोप्लाज्म। और इस न्यूक्लियस के अंदर भी कुछ द्रव्य पाया जा रहा है, इसे हम लोग बोलते हैं क्या, न्यूक्लियोप्लाज्म। और इन दोनों को मिलाकर हम अगर एक शब्द देंगे तो इसे हम कहेंगे प्रोटोप्लाज्म। बात समझ में आ गई? आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो ये भैया हमारा क्या होता है, प्रोटोप्लाज्म होता है। The portion of protoplasm which occur between the plasma membrane and nucleus is called cytoplasm and portion of the protoplasm occurring in the nucleus is called nucleoplasm. यही बात आपको समझा रहे थे, ठीक है। क्लासिफिकेशन ऑफ सेल और सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन, क्लासिफिकेशन की अगर बात किया जाए तो भैया the body of all living organism like blue green algae है, चाहे बैक्टीरिया है, चाहे प्लांट है, चाहे एनिमल है, सब में क्या होता है भैया, ये हमारा सब में क्या होता है, हमारा सेल्स पाई जाती हैं, except virus and certain plant like Rhizopus and Wuchereria. बात को समझो, इन्होंने कहा the body of all living organism has cellular organisation and contain one or many cell. ठीक है, कहने का मतलब जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म होंगे सब में सेल्स पाई जाएंगी, सब सेल्स से बनी होंगी और उसमें एक या अधिक सेल्स हो सकती हैं, लेकिन कुछ चीज़ों में सेल्स नहीं पाई जा रही हैं। उनके एग्जाम्पल्स की अगर हम बात करें तो पहला वायरसेस में सेल्स नहीं पाई जा रही हैं, ये भैया क्या है, वायरस एक्सेप्शन है। बात याद रखना क्या क्या एक्सेप्शन है। दूसरा इन्होंने कहा कुछ प्लांट भी ऐसे हैं जिनमें क्या होता है, सेल्स नहीं पाई जा रही हैं। जैसे इन्होंने दो एग्जाम्पल यहाँ पर दिए, बहुत इंपॉर्टेंट दोनों एग्जाम्पल हैं, राइजोपस एंड व्यूचेरिया। राइजोपस और व्यूचेरिया में क्या होता है भैया, इसमें भी सेल हमारी नहीं पाई जा रही है, वायरसेस में भी हमारी सेल नहीं पाई जा रही है। इसके अलावा जितने भी प्लांट्स हैं, जितने भी एनिमल्स हैं, चाहे ब्लू ग्रीन एल्गी हो चाहे बैक्टीरिया हो, सब में हमारा क्या होता है, सेल्स पाई जाती हैं। तो आपको ये तीन एग्जाम्पल याद रखने पड़ेंगे, आप आराम से नोट्स में अपने इन्हीं को बस लिख लीजिए, लिख दीजिए, इन तीनों का नाम लिख दो और इसके अलावा लिख दो सब में भैया सेल पाई जाती है, चाहे एक पाई जाती हो चाहे अधिक पाई जाती हो। ठीक है, अब अगर भैया एक सेल से बना होगा पूरा ऑर्गेनिज्म तो उसे हम बोल देंगे यूनिसेलुलर, अगर भैया मैनी सेल्स से बना होगा तो उसे हम बोल देंगे क्या, मल्टी सेलुलर। ये तो आप लोग सब जानते ही होंगे, एक सेल से बना तो यूनिसेलुलर है और अधिक सेल से बना है तो क्या है, मल्टी सेलुलर है। यूनिसेलुलर के एग्जाम्पल में ब्लू ग्रीन एल्गी, बैक्टीरिया और प्रोटोजोआ की हम लोग बात कर लेते हैं। मल्टी सेलुलर में हम प्लांट और एनिमल की बात कर लेते हैं। ठीक है, प्लांट और एनिमल क्या है हमारे, मल्टी सेलुलर होते हैं। The cellular organism में have only one kind of cell from the two following type of cell. भैया अब सेल इन्होंने कहा कि दो प्रकार की होती है, सेल्स भी दो प्रकार की इन्होंने बता दिया। एक इन्होंने कह दिया प्रोकैरियोटिक सेल होती हैं, एक कह दिया यूकैरियोटिक सेल होती हैं। अब दोनों में भैया अंतर ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो भैया प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक में अंतर हम लोग देख लेते हैं। अगर बात करें भैया प्रोकैरियोटिक सेल में क्या होता है, प्रो मतलब होता है प्रिमिटिव और कैरियोट मतलब होता है न्यूक्लियस, कैरियन का मतलब न्यूक्लियस है। तो कहने का मतलब इसमें क्या पाया जाएगा, प्रिमिटिव न्यूक्लियस पाया जाएगा, यानी प्रारंभिक अवस्था का न्यूक्लियस है भैया, पूरी तरीके से डेवलप्ड न्यूक्लियस नहीं है। इसे हम बोलते हैं क्या, प्रिमिटिव न्यूक्लियस या प्रारंभिक न्यूक्लियस। ठीक है, प्रारंभिक न्यूक्लियस किसमें पाया जाएगा, प्रोकैरियोट्स। प्रो मतलब प्रारंभिक कह सकते हो ना, प्रो मतलब प्रारंभिक, प्रारंभिक न्यूक्लियस होगा मतलब जब प्रारंभ में न्यूक्लियस बना होगा तब भैया ये क्या होगा, कंप्लीट नहीं हो पाया होगा, इसमें कुछ ना कुछ कमी होगी। ठीक है, तो इसमें कमियां थी, न्यूक्लियस कंप्लीट नहीं था। यूकैरियोट्स में क्या था, यू का मतलब होता है गुड या ट्रू, और न्यूक्लियस तो भैया कैरियोट है ही है। ठीक है, कहने का मतलब इसमें ट्रू न्यूक्लियस पाया जाएगा। यू का मतलब क्या है, ट्रू है, सत्य, और न्यूक्लियस कैरियोट मतलब न्यूक्लियस ही है, इसका मतलब इसमें क्या होगा, सत्य न्यूक्लियस पाया जाएगा। यूकैरियोट में सत्य न्यूक्लियस पाया जाता है, प्रोकैरियोट में प्रारंभिक न्यूक्लियस पाया जाता है, इसलिए वो कंप्लीट नहीं होता है। ठीक है, दूसरी बात, they are generally unicellular. जो प्रोकैरियोट्स होते हैं ज़्यादातर क्या होते हैं, एक कोशिकीय होते हैं, जबकि यूकैरियोट ज़्यादातर क्या होते हैं, मल्टीसेलुलर होते हैं, बहुकोशिकीय होते हैं। ठीक है, इनकी अगर बात की जाए साइज की तो ये पाँच से दस म्यू माइक्रॉन तक हो सकते हैं, जबकि ये दस से सौ म्यू माइक्रॉन तक होते हैं, यानी यूकैरियोट।
बड़े हैं, प्रोकैरियोट्स छोटे हैं, ठीक है। इसके बाद अगर बात की जब possess only one envelope system, इसमें भैया दो एनवेलप सिस्टम, यानी भैया इस पे क्या होता है, दो मतलब दोहरी भित्ति होती है, इस पे सिंगल एनवेलप पाई जाती है, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें don't possess well defined cytoplasmic organelles, इसके अंदर जो मतलब भैया मुख्य कोशिकांग हैं, कोशिकाओं के अंग यानी कोशिकांग, ये भैया नहीं पाए जाते हैं कंप्लीटली। यूकैरियोट्स में सारे कोशिकांग पाए जाते हैं, जैसे अगर बात किया जाए इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पाया जाएगा, गोल्गी बॉडी पाया जाएगा, क्लोरोप्लास्ट, माइटोकॉन्ड्रिया सब यूकैरियोटिक सेल में पाया जाएगा, जबकि प्रोकैरियोट्स में ये सब नहीं पाए जाएँगे, ठीक है। आगे अगर बात किया जाए इसमें भैया क्या होता है, लैक न्यूक्लियस एंड क्रोमोसोम, ठीक है। इसमें क्या होता है, प्रोकैरियोट्स में आपको बताए थे कंप्लीट न्यूक्लियस नहीं है, इसका मतलब इसमें क्या होगा, पहली बात तो न्यूक्लियर एनवेलप ही नहीं पाई जाएगी, यानी केंद्रक के ऊपर उसकी भित्ति नहीं पाई जाती है, यानी केंद्रक में ऐसे ये खाली ऐसे पड़ा रहेगा। दूसरी बात इसमें क्या है, क्रोमोसोम भी नहीं पाए जा रहे हैं, ठीक है। इसके बाद DNA is circular and lies free in the cytoplasm. अब भैया इसमें जो डीएनए होगा, जब न्यूक्लियस नहीं पाया जा रहा तो डीएनए वैसे तो यहाँ न्यूक्लियस में रह रहा था, लेकिन यहाँ डीएनए फ्री हो गया, तो डीएनए बस क्या करता, सिंगल सेलुलर है तो कहीं ऐसे डीएनए पड़ा रहता बेचारा, ठीक है। तो ये भैया डीएनए हमारा क्या होता है, सीधे प्रोटोप्लाज्म में पड़ा रहता है, साइटोप्लाज्म में पड़ा रहता है, ठीक है। यूकैरियोट की अगर बात करें, यूकैरियोट में भैया पूरी तरीके से डेवलप्ड न्यूक्लियस पाया जाता है, ठीक है। और भैया डीएनए जो होता है वो कहाँ मिलेगा, वो न्यूक्लियस के अंदर मिलेगा, लाइनर शेप में, यानी न्यूक्लियस के अंदर मिलेगा, ठीक है, इन विद इन द न्यूक्लियस, मतलब न्यूक्लियस के अंदर मिलेगा, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें सेल डिवीजन is a mitosis, कहने का मतलब है बाइनरी फ्यूजन द्वारा डिफ्यूजन होता है, कहने का मतलब भैया द्विखंडन हो जाएगा, कहने का मतलब ये मान लो भैया ऐसे कुछ था, ठीक है। अब इसका क्या हुआ, ये मान लो ये कट गया, ठीक है, कट गया तो इसमें जिसमें भी ये डीएनए का छोटा सा टुकड़ा पहुंच गया वो नई सेल बना देगा, यानी ये दो सेल बन गई, ठीक है। अगर डीएनए इसमें पहुंच गया तो ये दो सेल बन गई, इसे हम लोग बोलते हैं क्या, बाइनरी फ्यूजन या द्विविखंडन, ठीक है। इसके द्वारा इसमें क्या होता है, सेल डिवीजन होता है, ठीक है। यानी सेल डिवीजन माइटोसिस और ये मियोसिस प्रोसेस नहीं होते, क्या होता है, ए माइटोसिस, इसे हम लोग बोलते हैं बाइनरी फ्यूजन यानी द्विखंडन। मतलब कहने का मतलब सेल एक जगह से कट गई, अगर इसमें थोड़ा भी डीएनए का भाग पहुंच गया तो वो नई सेल डेवलप कर लेगा, ठीक है। ये हमारा क्या है, बाइनरी फ्यूजन है, बहुत सिंपल फ्यूजन है। इसके बाद अगर इसमें सेल डिवीजन की बात करें तो इसमें भैया क्या होता है, समसूत्री या अर्धसूत्री विभाजन होता है। माइटोसिस और मियोसिस मतलब दोनों पाए जाते हैं भाई। माइटोसिस जो होता है ये हमारा जितनी भी वेजिटेटिव सेल्स हैं उसमें होता है, और जितने भी हमारे मतलब रिप्रोडक्टिव सेल्स हैं उसमें सब में क्या होता है, मियोसिस होता है। कहने का मतलब सेक्सुअल सेल्स में मियोसिस होता है और बाकी भैया माइटोसिस जो होता है वो किसमें होगा, वेजिटेटिव सेल्स में होगा, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें इसमें भैया राइबोसोम सत्तर एस के पाए जाते हैं, इसमें सिर्फ अस्सी एस लिख दिया है, लेकिन सत्तर और अस्सी दोनों प्रकार के जो है राइबोसोम यूकैरियोट्स में पाए जाते हैं, ठीक है। राइबोसोम सिर्फ सत्तर एस के पाए जाएंगे प्रोकैरियोट्स में, और सत्तर और अस्सी एस दोनों प्रकार के पाए जाएंगे यूकैरियोट्स में। न्यूक्लियोलस यानी जो हमारी क्या होती है, इसको हम लोग बोलते हैं केंद्रिका। तो केंद्रक के अंदर एक छोटी सी चीज़ पाई जाती है, जैसे केंद्रक था ये, केंद्रक के अंदर ये छोटी सी और चीज़ पाई जाती है, इसे हम लोग बोलते हैं केंद्रिका या न्यूक्लियोलस। इसकी खोज की थी किसने भैया, याद रखने ना, टिनल फोंटाना ने। किसने की थी, टिनल फोंटाना ने, ठीक है, 1861 में, ठीक है, अठारह सौ इकसठ में टिनल फोंटाना ने इसकी खोज की थी। अब भैया ये जो टिनल फोंटाना ने खोज की थी भैया, ये प्रोकैरियोट्स में पाई नहीं जा रही, यूकैरियोट्स में पाई जा रही है। आपको क्या बताया भैया, प्रो मतलब प्रिमिटिव, प्रिमिटिव प्रकार का न्यूक्लियस, यानी कुछ पाया ही नहीं जा रहा है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है नहीं, न्यूक्लियर के अंदर भैया क्रोमोसोम है नहीं, सिर्फ डीएनए कहीं छोटा सा पड़ा होगा तो न्यूक्लियोलस पाई नहीं जाएगी, इसमें सब पाया जा रहा है, ठीक है। स्पेंडल फाइबर इसमें एब्सेंट होंगे, स्पेंडल फाइबर भी इसमें पाए जाएंगे, यानी जो हम कोशिका तंतु की बात कर रहे थे। इसके अलावा cell wall made up of polysaccharide, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। अगर प्रोकैरियोटिक्स की हम बात करें तो भैया इसमें बैक्टीरिया आ जाता है हमारा, ठीक है, बैक्टीरिया वगैरह आ जाता है। बैक्टीरिया की अगर हम बात करें तो कई बार पूछा गया है इसकी जो बैक्टीरिया की सेल वॉल होती है वो किससे बनी होती है, तो भैया एक प्रकार की पॉलीसेकेराइड जिसका नाम क्या है, म्यूरमिक एसिड। कई बार ये वाला क्वेश्चन पूछा गया है तो इसको बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना, ठीक है। किससे बना होता है भैया ये वाला म्यूरमिक एसिड, किससे, म्यूरेमिक एसिड, ये हमारा इससे भैया क्या होता है, प्रोकैरियोट्स की सेल वॉल बनी होती है। जबकि भैया जो अगर बात करें हम यूकैरियोट्स में, तो यूकैरियोट्स में भी होता तो हमारा क्या है, पॉलीसेकेराइड ही, लेकिन कौन कौन सा, सेलुलोज से बना हो सकता है, हेमीसेलुलोज से, पेक्टिन से या काइटिन से बना हो सकता है, ठीक है, इनसे सेल वॉल बनी होगी, सेलुलोज, हेमीसेलुलोज, पेक्टिन या काइटिन से बना होगा तो भैया यूकैरियोट में, और म्यूरेमिक एसिड से बना होगा तो भैया किसमें, प्रोकैरियोट्स में। बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पॉइंट को भैया नोट कर लें, याद कर लें, कई बार अभी तक ये ऑब्जेक्टिव में सीधे सीधे पूछ लेता है कि भैया बैक्टीरिया की सेल वॉल किससे बनी होती है, ये सब सीधे सीधे क्वेश्चन आ जाते हैं। आगे अगर बात किया जाए हिस्टोन प्रोटीन इसमें एब्सेंट होती है, इसमें हिस्टोन प्रोटीन पाई जाती है जो सेल डिवीजन में हेल्प करने वाली प्रोटीन है। जब सेल डिवीजन होता ही नहीं है तो इसमें हिस्टोन प्रोटीन की आवश्यकता भी नहीं है, इसमें आवश्यकता है क्योंकि इसमें होता है, ठीक है। Pigment are distributed throughout the cytoplasm, इसमें जो पिगमेंट्स होते हैं वो भैया पूरे साइटोप्लाज्म में ऐसे फैले होते हैं, यानी जो हमको रंग बिरंगे दिखाई देते हैं शैवाल वगैरह और ये ब्लू ग्रीन एल्गी वगैरह और बैक्टीरिया वगैरह, ये क्या होता है, इसके अंदर जो पिगमेंट होता है पूरे साइटोप्लाज्म में फैला रहता है, उसके लिए कोई स्पेशल कोशिका अंग नहीं है। लेकिन इसमें भैया कोशिका अंग पाया जाता है प्लास्टिड, जिसे हम लोग लवक बोलते हैं, लेकिन ये सिर्फ प्लांट्स में पाया जाता है, ठीक है, प्लास्टिड सिर्फ प्लांट्स में पाया जाता है, याद रखना इस चीज़ को। जब प्लांट्स सेल और मतलब एनिमल सेल में हम लोग अंतर समझेंगे तब इस चीज़ को याद रखना कि प्लास्टिड्स जो होते हैं वो किसमें पाए जाते हैं, प्लांट में, तभी तो उसमें हरित लवक है तो पत्तियां हरी पाई जाती हैं, ठीक है, वर्णी लवक है तो उसमें लाल लाल रंग से फूल पाए जाते हैं, अवर्णी लवक है तो इसी कारण जो है सफ़ेद आलू के अंदर जो सफ़ेद स्टार्च भरा होता है वो सफ़ेद दिखाई देता है, ठीक है। ये सब क्या है, ये हमारे क्या है, प्लास्टिड्स हैं। इसके बाद अगर बात करें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इसमें नहीं पाई जाती, इसमें पाई जाती है। इसके अलावा इसमें भैया मीजोसोम में रिस्पिरेशन होता है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर बात करें हम लोग रिस्पिरेशन यानी श्वसन की, तो भैया श्वसन जो हमारा होता है यूकैरियोट्स में तो हम लोग सब लोग जानते हैं किसमें होगा, माइटोकॉन्ड्रिया में, इसीलिए तो माइटोकॉन्ड्रिया को पावर ऑफ Power house of the cell कहते हैं, क्योंकि उसमें क्या होता है, श्वसन होता है और श्वसन से ही बनती है ऊर्जा, और जहाँ ऊर्जा बनेगी वही तो हमारा क्या होगा, पावर हाउस होगा, ठीक है। तो दूसरी बात, इसमें मीसोसोम्स में होता है ये काम, जो वहाँ माइटोकॉन्ड्रिया में हो रहा था, यहाँ कहाँ होगा, मीसोसोम्स में होगा, ठीक है। नहीं, प्रोकैरियोट्स में कहाँ होता है रेस्पिरेशन अगर पूछा जाए कभी तो आराम से भैया आप याद रखिएगा मीसोसोम्स में होता है। Example bacteria, blue green algae, Escherichia coli, PPLO, ये सब क्या है, एग्जाम्पल है किसके, प्रोकैरियोट्स के। यूकैरियोट्स में प्लांट एंड एनिमल सेल, ये भैया हमारे एग्जाम्पल है। अगर बात की जाए शेप की, तो भैया the plant and the animal cells exist various form of shape, बहुत प्रकार के शेप्स पाए जाते हैं। But the slope of cell में भी irregular, triangular, tubular, cuboidal, polygonal, cylindrical, oval, rounded, elongated in the different animal and vary from the organ to organ. कहने का मतलब है भैया बहुत प्रकार के शेप हैं भैया, ट्रायंगल भी हो सकता है, ट्यूबुलर भी हो सकता है, क्यूबोडियल हो सकता है, पॉलीगोनल हो सकता है, सिलेंड्रिकल, ओवल, कोई भी आकार हो सकता है, गोल हो सकता है, अंडाकार हो सकता है, त्रिभुजाकार हो सकता है, इरेगुलर होता है। कहने का मतलब इरेगुलर है, कोई शेप स्पेशलाइज्ड नहीं है। और ये अलग-अलग होता है, अलग-अलग एनिमल में अलग-अलग प्रकार के शेप्स की सेल्स पाई जाएंगी, एक ही एनिमल के अलग-अलग अंग में अलग-अलग प्रकार की शेप की मतलब, अ, सेल्स पाई जाएंगी। जैसे अगर बात किया जाए, हम लोग अगर बात करें, even the cell of the same organ में display variation in the shape, कह रहा है एक ही अंग में भी अलग-अलग शेप की सेल्स पाई जा सकती हैं। Generally the shape of cell remain the correlated with the function. ये कह रहा है कि जो आकार है कोशिका का वो किस पे निर्भर करता है, उसके कार्य पर, फंक्शन पर, क्या उसका काम है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे बात करें अगर हम, तो epithelial cell have flat shape. Epithelial cell क्या होगी भैया, जो हमारी त्वचा की, मतलब इपिथेलिकल जो हमारी है त्वचा की, यानी जो हमारा बाउंड्री बना रही, बाहर की बाउंड्री जो बना रही है वो हमारी सेल्स क्या है, इपिथेलिकल, यानी त्वचा हमारे शरीर की बाउंड्री बना रही है। तो इसकी जो सेल्स होंगी वो किस आकार की होंगी, अक्सर फ्लैट आकार की होंगी। लेकिन अगर मसल्स की हम लोग बात करें, मसल्स में जो हमारी पाई जाएंगी वो कैसी होंगी, एलोंगेटेड होंगी, ठीक है। Moreover the external and internal environment, और इन पर इफेक्ट भी पड़ता है, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट का और इंटरनल एनवायरनमेंट का इफेक्ट पड़ता है। जैसे हम लोग खूब एक्सरसाइज करेंगे तो हमारे क्या होगा, मसल्स का शेप बदलेगा, ठीक है। Shape variation in the cell due to the internal mechanism, stress and pressure and surface tension, खिंचाव वगैरह के कारण क्या होता है, सेल का शेप बदल जाता है। ये भैया सब पता है आपको, इसमें कुछ याद करने जैसा नहीं है, बस एक कहानी जैसा आप समझ सकते हैं एक बार इसको। साइज की अगर बात कर लें तो इसमें कुछ पॉइंट्स हैं जो याद करने लायक हैं। देखो पहली बात तो यूकैरियोटिक सेल्स जो होती हैं, जो यूकैरियोटिक सेल्स हैं, इनका साइज जो है थोड़ा सा बड़ा होता है प्रोकैरियोटिक की अपेक्षा, यानी बैक्टीरियल सेल की अपेक्षा जो है यूकैरियोट्स यानी प्लांट सेल की सेल्स का साइज बड़ा होगा। ये बात आपको डिफरेंस में भी बता चुके थे, ठीक है। तो size cell varies one mu to one seventy five M M, ठीक है। अगर बात किया जाए सबसे लार्जेस्ट, देखो दो चीज़ें याद रखनी है सेल में, तीन चीज़ें। पहला क्या याद रखना है भैया, लार्जेस्ट सेल कौन सी है, ठीक है, दूसरी याद रखनी है लॉन्गेस्ट सेल कौन सी है। तीसरी याद करनी है भैया स्मॉलेस्ट सेल कौन सी है, सबसे छोटी कौन सी है। तीन याद रखनी है, दो तो इसमें लिखी हैं, जब आपको पीडीएफ देंगे तो मिल जाएगा, लेकिन स्मॉलेस्ट आपको याद रखना है कौन सी है, पीपीएलओ। आप लोग पढ़े भी होंगे, ठीक है, प्लूरोप्न्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, ठीक है, ये हमारा क्या एमएलओ का एक प्रकार है, ठीक है, प्लूरो न्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, ये हमारा क्या पीपीएलओ सेल, ये सबसे छोटी सेल है। अगर बात करें लार्जेस्ट सेल की और लॉन्गेस्ट सेल की, तो लार्जेस्ट यानी सबसे बड़ी तो कौन सी है, ऑस्ट्रिच एग हमारी क्या है, यानी शुतुरमुर्ग का अंडा सबसे बड़ी सेल है, लगभग 175 एमएम की ये पाई जाती है, ठीक है। अगर दूसरी हम लोग बात करें भैया लॉन्गेस्ट यानी सबसे लंबी कौन सी है, तो लंबी में अगर बात करेंगे भैया तो हमारी क्या है, नर्व सेल। जो नर्व सेल हमारी ये सबसे लंबी होती है, लगभग तीन से साढ़े तीन फीट लंबी होती है, यानी ये बहुत लंबी सेल है। कितनी, तीन से साढ़े तीन फीट। तो अगर आपसे पूछा जाए सबसे बड़ी सेल तो आप बता देंगे ऑस्ट्रिच एग, अगर पूछा जाए सबसे छोटी तो आप बता देंगे पीपीएलओ, अगर पूछा जाए सबसे लंबी तो आप बता देंगे क्या, नर्व सेल। कितनी होती है, तीन से साढ़े तीन फीट की होती है, ठीक है। याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तीनों क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं साइज में, ठीक है। नंबर्स की बात कर लें तो बॉडी भैया यूनिसेलुलर में तो एक ही पाया जाएगा, भैया एक सेल पाई जाएगी, और भैया जो मल्टी सेलुलर उसमें एक से अधिक सेल्स पाई जाएंगी। The number of cell भैया तो किस पे मायने रखेगा, आकार पे मायने रखेगा। जितना, जैसे आप अगर छः फीट के हैं तो आपके अंदर सेल का नंबर ज़्यादा होगा, पेड़ बहुत बड़ा होता तो प्लांट्स में सेल का नंबर और ज़्यादा होगा एनिमल की अपेक्षा। तो यही सब हमारा क्या है, नंबर्स पर मायने रखता है। अब हम लोग बात कर लें प्लांट सेल और एनिमल सेल में क्या क्या अंतर है, ठीक है। तो भैया प्लांट सेल जो होती हैं ये क्या होती हैं, रिजिड वाल पाई जाती है इनके बाहर, जिसे हम लोग बोलते हैं क्या, सेल वाल। याद रखना सेल वाल, अगर वाल यानी दीवार की बात आ जाएगी तो भैया दीवार जो हमारी सेल वाल पाई जाती है किसमें पाई जाएगी, प्लांट्स में पाई जाती है, ठीक है। एनिमल में सेल वाल नहीं पाई जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट अंतर है दोनों के बीच में, कई बार पूछा गया है, ठीक है। तो याद रखना सेल वाल किसमें पाई जाती है, प्लांट सेल्स में पाई जाती है और एनिमल सेल्स में नहीं पाई जाती है, ठीक है। भैया ये प्लांट सेल बड़ी साइज में होगी, आपको बताया प्लांट का साइज आदमी से बड़ा होता है, एनिमल से बड़ा होता है, तो भैया सीधी सी बात है उसका साइज भी लार्ज इन साइज भी होगा, नंबर में भी ज्यादा होंगी और साइज में भी बड़ी होंगी, ठीक है। Can not change in shape, लेकिन प्लांट सेल का शेप क्या होता है, एकदम निश्चित है, जहां से प्लांट जैसे चलना शुरू हो गया अब वो अपना शेप नहीं बदल सकता है, जैसा वो गया है वैसे ही रहेगा। लेकिन एनिमल सेल्स में भैया शेप आसानी से चेंज हो जाता है, ठीक है। प्लास्टिड भैया प्लांट सेल में आपको बताए थे प्लास्टिड पाए जाते हैं। प्लास्टिड मतलब क्या होता है, लवक। तीन प्रकार के आपको बताए थे, ल्यूकोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट एंड क्रोमोप्लास्ट, ठीक है। ल्यूकोप्लास्ट मतलब आवरणी लवक, यानी सफेद होंगे एकदम, जैसे आप अगर आलू को काटते हैं उसके अंदर जो हमारा स्टार्च मिलता है वो क्या है, ल्यूकोप्लास्ट का एग्जाम्पल है। शकरकंद को काटते हैं उसके अंदर जो स्टार्च मिलता है वो क्या है, ल्यूकोप्लास्ट का एग्जाम्पल है, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट की अगर बात करें जिनके कारण पत्तियां प्लांट सब हरा होता है वो क्या है, क्लोरोप्लास्ट है।
इसके और अगर फूल लाल हैं, फल हमारे लाल पीले ये सब दिखाई देते हैं, वो क्या है सब, वो सब हमारा है क्रोमोप्लास्ट। क्रोमा मतलब कलर, ठीक है, कलरफुल होगा तो क्रोमोप्लास्ट, ठीक है, ये प्लास्टिड्स पाए जाते हैं। एनिमल में प्लास्टिड तो नहीं पाए जाते हैं, लेकिन क्या पाया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या पाया जाता है, क्रोमैटोफोर्स पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं, क्रोमैटोफोर्स। अब क्रोमैटोफोर में क्या होता है, मेलानिन पाया जाता है। क्या पाया जाता है, मेलानिन, जिसके कारण किसी इंसान का रंग काला या गोरा होता है। किसी जानवर का रंग जो भी होता है किसके कारण होता है, ये क्रोमैटोफोर्स के कारण होता है। ये हमारा क्या है, क्रोमैटोफोर है, ठीक है, not plastid, not मतलब जैसे हमने क्या बताया क्रोमोप्लास्ट नहीं, क्या पाया जाएगा, क्रोमैटोफोर, इसमें अपना मेलानिन पाया जाता है, जिसके कारण इंसान का रंग जो है, मतलब जिसमें मेलानिन की मात्रा ज़्यादा होगी उसका रंग डार्क होगा, और जिसमें मेलानिन की मात्रा कम पाई जाएगी उसका रंग क्या होगा, सफ़ेद होगा, ठीक है। अगर आगे बात किया जाए, a mature plant cell contains a large central vacuoles. अगर बात किया जाए वैक्यूल्स मतलब हिंदी में इसको बोलते हैं रिक्तिका, ठीक है। जब आप सेल का स्ट्रक्चर कहीं देखते हैं तो उसके अंदर ऐसी कुछ संरचनाएं पाई जाती हैं, ऐसे बड़े बड़े से, ठीक है, बड़े बड़े से। तो ये प्लांट सेल में जो है इनका साइज बहुत बड़ा होता है, रिक्तिकाओं का, वैक्यूल्स का साइज बहुत बड़ा होता है। एनिमल सेल में उनकी अपेक्षा छोटा होता है, वेरी स्मॉल होता है, ठीक है। प्लांट सेल्स में काफ़ी बड़ा होता है, ठीक है। इसके बाद nucleus lies one side and the peripheral cytoplasm. कहने का मतलब जो न्यूक्लियस होता है यानी केंद्रक होता है वो भैया क्या, जैसे मान लीजिए हमारा क्या है प्लांट सेल है, तो प्लांट सेल आप देखेंगे तो उसका चित्र कुछ ऐसा दिखाई देगा, यहाँ पर कहीं पर न्यूक्लियस बना दिखाई देगा, तो क्या पेरीफेरी यानी किसी किनारे पर पाया जा रहा है, जबकि यहाँ पर न्यूक्लियस क्या होगा, एकदम सेंटर में पाया जाएगा। अगर एनिमल सेल देखेंगे तो आप ऐसे दिखेगा उसको सेल का आकार, ठीक है, यहाँ पर केंद्र के बीच में पाया जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, पेरीफेरल में पाया जाता है, यहाँ सेंटर में पाया जाता है nucleus. Mitochondria are comparatively fewer, इसमें भैया कम पाई जाती हैं, इसमें भैया ज़्यादा पाई जाती हैं। कहने का मतलब एनिमल सेल में माइटोकॉन्ड्रिया की संख्या ज़्यादा होती है, एक सेल में मैक्सिमम माइटोकॉन्ड्रिया पाई जाएंगी क्योंकि उसको ऊर्जा की जरूरत ज़्यादा होती है। प्लांट सेल को उतनी ऊर्जा की आवश्यकता नहीं होती, इसलिए उसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया कम होती हैं। वो शोषण करते हैं, आपको पता थोड़ी चलता है, तो भैया वो क्या होता है, स्लो शोषण करते हैं, इसके लिए उनको माइटोकॉन्ड्रिया की कम आवश्यकता है, ठीक है। बात समझो, कॉन्सेप्ट लगा लोगे तो अपने आप ये सब चीज़ें याद नहीं करनी पड़ेंगी, ठीक है। आगे बात की जाए क्रिस्टी और ट्यूबुलर इन शेप, इसमें भैया प्लेट लाइक क्रिस्टी पाई जाती हैं। अब ये क्रिस्टी क्या होती है, जब आप माइटोकॉन्ड्रिया को देखेंगे तो ये भैया माइटोकॉन्ड्रिया पहली बात तो क्या होती है, डबल मेम्ब्रेन होती है, उसके अंदर कुछ ऐसी भैया ये संरचनाएं पाई जाती हैं, किसकी, उंगली आकार की, ठीक है, उंगली के आकार की जो ये संरचनाएं पाई जा रही हैं, यही हमारी जो ये उंगली जैसी संरचना, यही हमारी क्या है, क्रिस्टी कही जाती है। इसके ऊपर भैया ऐसे जो है मतलब मुगदराकार गदा पाए जाते हैं, इन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, ऑक्सीसोम बोलते हैं या एफ कण बोलते हैं, ठीक है। क्रिस्टी के ऊपर भी पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये एफ वन कण पाए जाते हैं। कहने का मतलब अगर आप देखेंगे तो कुछ इस प्रकार की संरचनाएं होती है, ठीक है। इसके ऊपर ऐसे ऐसे पाए जाते हैं क्या हमारे एफ वन कण, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, क्रिस्टी है जो किसके अंदर पाई जाती है भैया, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर पाई जाती है, ठीक है। तो क्रिस्टी का आकार इन्होंने कहा कि प्लांट सेल में कैसा है, ट्यूबुलर है, जबकि भैया इसमें कैसा है, प्लेट जैसा होगा। एनिमल सेल में क्या होगा, प्लेट जैसा होगा, ठीक है। इसके बाद plant cell do not burst in the place of hypotonic solution. अब भैया सोल्यूशन हाइपोटोनिक हाइपरटोनिक क्या होगा, आइसोटोनिक क्या होगा, देखो हाइपो और भैया आइसो और हाइपर, ये तीन प्रकार के सोल्यूशन हो सकते हैं। टॉनिक मतलब इसके पीछे लगा लेना, हाइपोटोनिक, आइसोटोनिक और हाइपरटोनिक। हाइपो मतलब इसमें भैया क्या होगा, सांद्रता कम हो, यानी कॉन्सेंट्रेशन बहुत कम हो। जैसे आप क्या बात करें पानी, पानी का कंसंट्रेशन पानी का एकदम कम है, लेकिन हाइपर की बात करें, अगर पानी है हमारे पास एक गिलास, उसमें हम डालें दस चम्मच, दस चम्मच चीनी और उसका घोल बनाए तो बहुत गाढ़ा बनेगा ना, तो गाढ़ा सोल्यूशन होगा वो हमारा क्या हो जाएगा, जैसे शरबत की बात हम लोग कर रहे हैं, गाढ़ा सोल्यूशन हो जाएगा वो हमारा हाइपरटोनिक हो जाएगा। आइसोटॉनिक जो ना गाढ़ा हो ना एकदम मतलब हाइपो हो ना एकदम हाइपर हो, बीच का हो, यानी एकदम आइसोटॉनिक है। जैसे हम बात करें जो आंख में डालने वाली दवा होती है उसका सोल्यूशन कैसा होता है, आइसोटॉनिक होता है। कैसा होता है, आइसोटॉनिक, ना वो बहुत हाइपर होता है ना हाइपो होता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है हाइपोटोनिक सोल्यूशन। अब, अब हम अगर पानी में मतलब सेल को डाल दें, हम बात किसकी कर रहे हैं, प्लांट सेल की, तो प्लांट सेल को अगर हम हाइपोटोनिक सोल्यूशन यानी पानी में अगर हम डाल देंगे तो इसमें क्या होगा भैया, ये ब्रस्ट नहीं करेगी। ब्रस्ट मतलब ये फटेगी नहीं, ठीक है, फटेगी नहीं। क्यों नहीं फटेगी, क्योंकि इसमें भैया क्या सेल वाल पाई जा रही है। लेकिन एनिमल सेल भैया क्या होगी, ब्रस्ट कर जाएगी हाइपोटोनिक सोल्यूशन यानी पानी में डालोगे एनिमल सेल को तो क्या होगा, फट जाएगी, क्योंकि उसमें क्या है भैया, वैक्यूल्स जो होते हैं वो कैसे पाए जा रहे हैं, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल्स पाए जा रहे हैं। कॉन्ट्रैक्टाइल का मतलब क्या, सिकुड़े हुए वैक्यूल पाए जा रहे हैं। बताए थे आपको इसमें वैक्यूल का साइज बड़ा है, इसमें सिकुड़े हैं, छोटे से पाए जा रहे हैं। अब वैक्यूल्स क्या करेंगे, वही तो पानी का लेन देन देखते हैं, एक्सचेंज ऑफ वाटर वही देखते हैं। अब इसमें पानी जरूरत से ज़्यादा हो जाएगा तो वैक्यूल्स फटेंगे, जब वैक्यूल्स फटेंगे तो क्या होगा, सेल भी ब्रस्ट कर जाएगी। ये भैया बहुत इंपॉर्टेंट लक्षण हो सकता है। इसके बाद अगर बात करें सेंट्रियोल्स की, centrioles are usually absent in lower plant. जो लोअर प्लांट्स है उसमें सेंट्रियोल्स नहीं पाए जाते हैं भैया, और इसमें सेंट्रियोल्स पाए जाते हैं, एनिमल सेल में सेंट्रियोल्स पाए जाते हैं, ठीक है। तारक काय आपको बताए थे किसकी विशिष्टता है, एनिमल सेल की। सेंट्रियोल किसमें पाए जाते हैं, तारक काय किसमें पाए जाते हैं, टी बावेरी ने खोजा था, एनिमल सेल में ये पाए जाते हैं, ठीक है। जैसे अब दो चीजें हो गई, इधर पाया जाता है प्लास्टिड और इधर पाया जाता है क्या, सेंट्रियोल्स। भैया याद रखना प्लास्टिड प्लांट में पाया जा रहा है, P for plastid, P for plant, और सेंट्रियोल्स किस में पाया जा रहा है, एनिमल में पाया जा रहा है, याद रख सकते हो इसको। आगे बात करें Golgi apparatus for of a number distinct uncounted in the unit called dictyosome, ठीक है। इसमें Golgi apparatus either localised और consist well content in the single complex. ये भैया सिंगल कॉम्प्लेक्स में पाए जाते हैं और ये भैया कई सारे एक, एक दूसरे में गॉल्गी कॉम्प्लेक्स क्या होते हैं, कनेक्टेड होते हैं। जैसे गॉल्गी कॉम्प्लेक्स कैसे दिखते हैं हमको, कुछ ऐसे प्रकार के दिखाई देते हैं, ठीक है। इसमें हमारा कैसे होते हैं, कनेक्टेड होते हैं, तो कुछ ऐसे दिखाई देंगे, और इसमें हमारे क्या है, एकदम सिंगल सिंगल ऐसे दिखाई देंगे, ठीक है। बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, गॉल्गी कॉम्प्लेक्स एकदम जुड़े होंगे या फिर इसमें सिंगल सिंगल होंगे, ठीक है। बात समझ में आई। Cytoskeleton does not contain intermediate fibres, इसमें इंटरमीडिएट फाइब्रस पाए जाते हैं, इसमें नहीं पाए जाते हैं, कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है।
Lysosome are rare and their activity performed by specialized vacuoles. Typical lysosome occurred in animals. देखो लाइसोसोम्स जो होते हैं डीडुवे ने इनकी खोज की थी, इन्हें हम कहते हैं क्या, आत्महत्या के थैले। कई बार यही क्वेश्चन पूछा जाता है, आत्महत्या के थैले किसे बोलते हैं, लाइसोसोम्स को। क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये क्या करते हैं, जो जैसे हमारा वेस्ट मटेरियल, कोई अगर सेल डेड कर गई है, कोई वेस्ट मटेरियल है, तो उसको ये क्या करते हैं, खा लेते हैं, और खाकर ये खुद ब्लास्ट हो जाते हैं, उसको भी नष्ट कर देते हैं, खुद भी नष्ट हो जाते हैं। ये काम करते हैं लाइसोसोम, इसीलिए इनको क्या कहा जाता है, आत्महत्या के थैले या सुसाइडल बैग कहा जाता है। ठीक है, अगर बात करें इसकी तो भैया इसमें जो हमारा लाइसोसोम पाया जा रहा है उसका काम लगभग तो वैक्यूल्स कर लेते हैं, बड़े बड़े वैक्यूल्स पाए जाने, लगभग काम वही कर देते हैं, लेकिन इसमें टिपिकली जो है लाइसोसोम्स पाए जाते हैं कि उसमें वैक्यूल्स छोटे पाए जाते हैं। ठीक है, अगर बात करें ग्लायोक्सीसोम्स, इसमें पाए जाएंगे, इसमें भैया नहीं पाए जाएंगे, यानी प्लांट में ग्लायोक्सीसोम्स पाए जाते हैं और भैया एनिमल में एब्सेंट रहते हैं। ठीक है, क्रिस्टल इनऑर्गेनिक सबस्टेंस में occur inside the cell, crystal do not occur in animal cell. ये देखो क्रिस्टल्स यानी जो हमारे क्या हैं, एक कणिकाएं, क्रिस्टल्स, ये किसमें पाए जाते हैं, प्लांट सेल में पाए जाते हैं, लेकिन एनिमल सेल में नहीं पाए जाते हैं। Reserve food, starch and fat, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भैया, कई बार पूछा गया है। प्लांट्स खाने को किस रूप में स्टोर करते हैं, तो भैया ये स्टोर करते हैं स्टार्च के रूप में। ठीक है, और अगर पूछा जाए एनिमल किस फॉर्म में स्टोर करते हैं, तो भैया ये करते हैं ग्लाइकोजन के रूप में। दोनों ही पॉलीसेकेराइड हैं, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है भैया। स्टार्च के रूप में प्लांट स्टोर करते हैं, ग्लाइकोजन के रूप में कौन, एनिमल स्टोर करते हैं। फैट तो दोनों ही होता है। ठीक है, a tissue fluid do not bathe a individual cell, adjacent cell may be connected through the plasmodesmata. अब इसमें जो जुड़ी जुड़ा होता है सेल किसके द्वारा जुड़ा होता है, प्लाज्मोडेस्मेटा के द्वारा। ठीक है, a tissue fluid is NaCl। बस इसमें क्या होता है भैया, NaCl पाया जाता है, नहीं मतलब जो हमारा क्या होता है, पसीना हमारा जो निकलता है टिश्यू फ्लूइड्स, उसी को कहेंगे, NaCl से युक्त होता है। ठीक है, adjacent cell connected through the number of junctions, इसमें कई सारे जंक्शंस पाए जाते हैं जिनके द्वारा सेल्स जुड़ी रहती हैं एक से दूसरे से। मतलब अब काफ़ी सारी सेल्स बनी है तो इस सेल्स के बीच में क्या होगा, यहाँ पर कुछ ना कुछ पाया जाएगा, तो इसमें जंक्शंस पाए जाते हैं कई सारे। और इसमें क्या होता है, इसमें सीधे प्लाज्मोडेस्मेटा के द्वारा सीधे सेल्स जुड़ी रहती हैं आपस में। बात समझ में आई? तो भैया ये हमारा जो है प्लांट सेल और एनिमल सेल में अंतर हो गया। आगे अगर थोड़ा सा बात कर लें हम लोग, सेल वॉल क्या है। सेल वॉल आपको बता रहे थे किसमें पाई जाएगी, सिर्फ भैया प्लांट्स में पाई जाएगी, बता दिए थे, एनिमल्स में नहीं पाई जाएगी। ठीक है, इंक्लूडिंग बैक्टीरिया, बैक्टीरिया में भी सेल वॉल पाई जाती है। A cell wall is surrounded by cell wall lined throughout the plasmalemma. Plasmalemma के चारों ओर, देखो प्लाज्मालेमा सब में पाया जा रहा था, आपको बताए थे क्या, मेम्ब्रेन है, सेमी परमिएबल प्लाज्मालेमा, वो सब में पाई जा रही है, लेकिन उसके भी चारों ओर सबसे पहले सेल वॉल पाई जाएगी प्लांट्स में, ना कि एनिमल में। The cell wall is founded in plants and absent in animal, आपको बता चुके हैं सारी चीजें। In the case of animal cell the outermost layer is plasmalemma. देखो बता दिया वही बात, प्लाज्मालेमा एक से भैया ये पाया जाता है सब में, एनिमल हो चाहे प्लांट हो, लेकिन इसके ऊपर भी एक संरचना और पाई जाने लगे अगर, जिसे हम लोग बोलेंगे सेल वॉल, तो वो हो जाएगा हमारा क्या, प्लांट में। अगर ये ना पाई जाती हो, अगर ये ना पाई जाती हो तो सिर्फ ये एनिमल की हो गई। बात समझ में आ गई।
इसके बाद cell wall is outer most part and cell is always non living. भैया सेल वॉल किस प्रकार का होता है? नॉन लिविंग होता है, याद रखना, लिविंग मटेरियल नहीं है, कैसा है? नॉन लिविंग है, ठीक है। दूसरी बात क्या है? Through produce maintain the living protoplasm, और इसके अंदर लिविंग प्रोटोप्लाज्म रहता है। It is a rigid structure. जब आप कभी देखेंगे प्लांट को तो प्लांट के बाहर जो रिजिड स्ट्रक्चर पाया जा रहा है वो किसका होता है? सेल वॉल्स का ही होता है, ठीक है। इसके बाद protect the inner part of cell, cell के इनर पार्ट को ये प्रोटेक्ट करता है और बहुत कठोर आवरण होता है। It maintains the shape and cell provide the mechanical, mechanical, uh, support to tissues. ये भैया क्या शेप को मतलब शेप देता है सेल को, एक मतलब स्थायी शेप देता है शेप, इसीलिए प्लांट सेल का क्यों शेप नहीं बदलता? क्योंकि उसके बाहर क्या पाया जाता है? सेल वॉल पाया जाता है, जो क्या है? रिजिड है, कठोर है, ठीक है, जबकि एनिमल सेल में शेप बदल सकता है आसानी से, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें इसमें भैया क्या endoplasmic reticulum, Golgi complex, mitochondria, microtubules play important role in the formation of cell wall. It is, uh, mainly composed of cellulose. किसकी बनी होती है भैया? मुख्यतः सेलुलोज की बनी होती है, ठीक है। किसकी बनी होती है? सेलुलोज की बनी होती है। However it may be also contain hemicellulose, pectin, chitin, cutin, lignin, सबकी बनी हो सकती है, लेकिन मुख्यतः सेलुलोज की बनी होती है। The composition of these substance varies from cell to cell, अलग अलग सेल का अलग अलग होता है, ठीक है। तो भैया the cell wall is complex in nature. कैसी होती है? कॉम्प्लेक्स होती है। क्यों कॉम्प्लेक्स होती है? Differentiated into the middle lamella, primary cell wall and secondary cell wall, ठीक है। क्योंकि भैया क्या होता है, इसको हम लोग बांट देते हैं, सेल वॉल को भी primary cell wall, secondary cell wall में बांट देते हैं, ठीक है, और मिडिल लेमला में बांट देते हैं। यानी भैया तीन भागों में इसको सेल वॉल को बांट देते हैं हम लोग। किसमें किसमें? पहला तो मिडिल लेमला, दूसरा प्राइमरी सेल वॉल और दूस-, तीसरा सेकेंडरी सेल वॉल। ये हमारे क्या है, सेल वॉल के तीन प्रकार हो गए। यानी सेल वॉल को भी अगर हम स्तरों में बांटें तो middle lamella, primary cell wall and secondary cell wall, तीन संस्तरों में इसको हम बांट सकते हैं आराम से, ठीक है। आगे अगर हम लोग बात करें तो भैया मिडिल लेमला हमारा क्या है, ये आउटर मोस्ट लेयर है। अब कई बार आपसे पूछा जाएगा, आप कंफ्यूज हो जाएंगे। क्यों कंफ्यूज हो जाएंगे? क्योंकि इसका नाम है मिडिल, लेकिन ये पाया कहाँ जा रहा है? सबसे ऊपर। अगर तीन ऑप्शन आपके पास रखे रहते और आप इसको ना पढ़े होते तो आप भैया मारते क्या, प्राइमरी सबसे ऊपर पाया जाएगा, उसके बाद मिडिल, उसके बाद सेकेंडरी मार देंगे आप। लेकिन भैया यहाँ पर क्या है, उल्टा है मामला। क्या होगा, सबसे ऊपर हमारा क्या है, मिडिल लेमला पाया जाता है, उसके बाद प्राइमरी सेल वॉल, उसके बाद सेकेंडरी सेल वॉल। याद रखना इस चीज़ को, कभी भूलना नहीं है, ठीक है। तो भैया ये हमारा क्या आउटर मोस्ट लेयर है प्लांट सेल में, and connected to the adjacent cell, यानी सेल से ये जुड़ी रहती है। It is composed calcium and magnesium pectate से बनी होती है। किससे बनी होती है? कैल्शियम मैग्नीशियम पेक्टेट से बनी होती है। Does not contain any cellulose, इसमें कोई भी सेलुलोज नहीं पाया जाता है, याद रखना। इसके बाद प्राइमरी सेल वॉल, ये भैया क्या है, elastic and lies between middle lamella and secondary cell wall, बीच में पाई जा रही है, आप देख ही रहे हैं मिडिल लेमला और सेकेंडरी सेल वॉल के बीच में पाई जाएगी क्या, प्राइमरी सेल वॉल, ठीक है।
ये सेलुलोज से बनी होती है, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें सेकेंडरी सेल वाल, सबसे अंदर पाई जाएगी, इनर मोस्ट है, lies between primary cell wall and plasma membrane. अब देखो सबसे ऊपर हो गया मिडिल लेमला, क्या हो गया सबसे ऊपर मिडिल लेमला, उसके अंदर हो गया प्राइमरी सेल वाल, उसके ऊपर हो गया सेकेंडरी सेल वाल, उसके नीचे हमारा क्या प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो हमारा पाया जाता है किसमें, दोनों में, ठीक है, प्लांट और एनिमल दोनों में। ये तीन लेयर हमारी जो पाई जा रही हैं सिर्फ किस में पाई जाती हैं, प्लांट्स में पाई जाती हैं। बात समझ में आ रही है आपको, ठीक है। सबसे ऊपर क्या मिडिल लेमला, फिर प्राइमरी सेल वाल, फिर सेकेंडरी सेल वाल, और लास्टली हमारा क्या पाया जाएगा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो हमारा सब में पाया जाता है, ठीक है। यानी सेकेंडरी सेल वाल किसके बीच में पाई जाएगी, प्राइमरी सेल वाल और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीच में पाई जाएगी। इट इज़ रिलेटिवली थिक, ये भैया सबसे मोटी होती है, and primarily composed of microfibrils and cellulose, ये भी सेलुलोज से बनी होती है। Some tissues beside cellulose and lignin and suberin also found in the secondary cell wall, इसमें कुछ लिग्निन वगैरह भी पाए जाते हैं, ये सभी पाए जाते हैं। The cell wall has minute apparatus through which of the cell and tissue interconnected, भैया इसमें कुछ माइन्यूट अपरेटस यानी उपांग पाए जाते हैं जिसके द्वारा ये क्या होता है, सब एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड होते हैं, ठीक है। These apparatus of cell wall is known as plasmodesmata. बात समझ में आई? यानी जो हमारे ये चारों संस्तर पाए जा रहे हैं ये जुड़े किसके द्वारा होते हैं भैया, एक उपांग पाया जाता है जिसे हम लोग बोलते हैं क्या, प्लाज्मोडेस्मेटा। भैया ये काफ़ी चीज़ें जो है बहुत टिपिकल हैं, आप जब थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएंगी, ठीक है। The apparatus of cell wall is also known as plasmodesmata, they are also referred as canals और सेल वाल, ठीक है। The main function of cell wall आपको बताई दी, आपकी खाल जो जो काम करती है वो सेल वाल काम करती है। आपको क्या खाल से होता है, शेप और साइज आपका डिसाइड हो जाता है, ठीक है, तो शेप और साइज हो गया। प्रोटेक्ट करती है आपकी खाल बाहरी, बाहर के पैथोजन से, ये भी करेगी। To provide mechanical support of tissue and skeletal framework of plant, वो भी करेगी भैया, स्केलेटल फ्रेमवर्क करेगी, टिश्यूज को सपोर्ट प्रोवाइड करेगी। Help in the transport of the substances in two cells. अब भैया एक सेल से दूसरी सेल में हमारा जो है ये जो, अ, मतलब आवागमन होगा किसका, सबस्टेंसेस का, केमिकल्स का, वो किसके द्वारा होगा, इसी के द्वारा, सेल वाल के द्वारा होगा भैया। तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। कल हम लोग प्लाज्मा लेमा से आगे स्टार्ट करेंगे, तीन लेक्चर में हमारा ये सेल वाला टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा डेप्थ में पढ़ेंगे आप तो एक क्लास जब ले लेंगे हम पूरी ये जीपीबी की, तो उसके बाद भैया आप कभी भी, आपको कोई भी एग्जाम देना है जिसमें जीपीबी पूछी जा रही हो, आप इसको शॉर्ट नोट्स बनाकर और आसानी से याद करते हैं। हम इसीलिए बताते चलते हैं कि कहाँ से क्वेश्चन उठते हैं, कहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कहानी एक बार सुनिए और जो हमारे शॉर्ट नोट्स होगा उसको कई बार रिवाइज करिए, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।